लगा दो आग पानी में जवानी इसको कहते हैं, छीन लो सिलेक्शन तैयारी इसको कहते हैं। Hello friends, this is DP Yadav and you are watching the Digital Classes 3.0। आज idiom का दूसरा लेक्चर है और आशा करता हूं कि पहला लेक्चर आप सभी को पसंद आया होगा। हम लोग बहुत ही शानदार तरीके से बहुत ही इंटरेस्टिंग idiom इसमें मैं लाया हूं और आपको पसंद भी आएगा। तो चलिए पहला idiom की ओर हम लोग मुंह को देखते हैं। और यहाँ पे पहला idiom है आयरन बिल। आप सभी को दिख रहा होगा, लिखा है आयरन बिल। इसका हिंदी होता है दृढ़ निश्चय व्यक्ति। फोटो में आप देख सकते हैं सरदार वल्लभ भाई पटेल हैं। ये अखंड भारत बनाने में इनका बहुत बड़ा योगदान रहा और इस फोटो के माध्यम से हम इस idiom को याद करेंगे। सरदार वल्लभ भाई पटेल को आयरन मैन के नाम से भी जाना जाता था। तो यहाँ पे इसका इंग्लिश मीनिंग क्या हुआ, ए फर्म पर्सन या ए फर्म ओपिनियन, ये इसका अर्थ हो गया। और इस पे सेंटेंस कैसे बनाएंगे, आइए यहाँ पे देखते हैं। सेंटेंस है Sardar Vallabh Bhai Patel was a man of iron will, यानी कि सरदार वल्लभ भाई पटेल को आयरन मैन के नाम से जाना जाता था और यह एक दृढ़ निश्चय व्यक्ति थे। यदि हम लोग फोटो के माध्यम से गाइस याद करेंगे तो हमारा माइंड में लंबे समय तक बना रहेगा। इसीलिए हम लोग फोटो से और एक अलग अंदाज में नए जोश और जुनून के साथ पढ़ाई कर रहे हैं। तो आइए इस पे क्वेश्चन कैसे पूछा है एग्जाम में हम लोग देखते हैं। ये क्वेश्चन 2017 सीपीओ में पूछा है और बहुत ही आसान तरीके से आप इसको याद भी कर सकते हैं क्योंकि हम लोग यहाँ पर फोटो लगाया था। तो लिखा है यहाँ पे आयरन विल. तो आयरन विल का मतलब क्या होता है, ऑप्शन नंबर ए में लिखा है ए वाइडली डिबेट इशू। तो सबसे पहले हम लोग इसका मीनिंग लिखते हैं कि वाइड का मीनिंग क्या होता है, इसका अर्थ क्या होता है। तो वाइडली का अर्थ होगा, वाइडली का गाइस अर्थ होगा, हम लोग यहाँ पे देखते हैं W I D E L Y, widely का अर्थ होता है व्यापक। क्या होगा, व्यापक, व्यापक या बड़ा। वाइडली का अर्थ होता है व्यापक या बड़ा। और दूसरा है डिबेट। डिबेट का मतलब होता है बहस, मुद्दा, और इशू का भी मतलब होता है मुद्दा। तो यानी कि एक बहुत बड़ा मुद्दा, ये आंसर नहीं होगा। दूसरा है ए फेयर बार्गेन। तो बार्गेन का अर्थ होता है मोल भाव। बार्गेन का अर्थ क्या होता है, मोल भाव। जैसे आप किसी कॉलोनी में रहते हैं और वहां पे सब्जी बेचने वाले आए, आप उनसे बोलेंगे कि आलू कितने रुपए केजी है, तो वो बोलते हैं कि बीस रुपये है। आप बोलते हैं इधर से कि मुझे पंद्रह रुपये में दे सकते हैं। तो जो पाँच रुपये आप कम कराए वही पाँच रुपये क्या हुआ, बार्गेन हुआ। यानी कि इसी को बार्गेन कहते हैं। बार्गेन यानी कि मोल भाव। यहाँ पर हम लिखते हैं bargain, B A R G A I N bargain का मतलब क्या होता है दोस्त? मोल भाव होता है, मोल भाव होता है, मोल भाव। तीसरा नंबर में है एन इम्प्रैक्टिकेबल प्लान। तो इम्प्रैक्टिकेबल का मतलब क्या होता है? इम्प्रैक्टिकेबल का मतलब होता है अविश्वसनीय, यानी कि अव्यवस्थित। तो यहाँ पे देखते हैं अव्यवस्थित होता है, तो इसका हिंदी हम लोग लिख लेते हैं एन इम्प्रैक्टिकेबल। तो इम्प्रैक्टिकेबल का मतलब होता है अविश्वसनीय, ठीक, सॉरी अविश्वसनीय नहीं, अव्यवस्थित, ठीक है, मेरा स्लिप हो गया उसके लिए सॉरी, आप सभी इसको गौर कीजिएगा, अविश्वसनीय नहीं अव्यवस्थित होता है। क्या होता है? अव्यवस्थित। और चौथा नंबर क्या है? अ फर्म ओपिनियन। तो यही तो हमारा आंसर होगा, ऑप्शन नंबर डी होगा। चलिए दूसरा क्या है, दूसरा देखते हैं। दूसरा नंबर है अल्फा एंड ओमेगा। इसका हिंदी होता है शुरुआत एंड अंत, यानी कि बिगिनिंग एंड एंड। तो आप इसको याद कर सकते हैं बिगिनिंग एंड एंड से। हम लोग सेंटेंस इस पे कैसे बनाएंगे? In order to be well on the exam you need to know the alpha and omega of the next book, of the text book, ठीक है। तो इसका हिंदी होता है कि यदि आप एग्जाम में अच्छा परफॉर्म करना चाहते हैं तो पाठ्यक्रम को अल्फा एंड ओमेगा यानी कि शुरू से अंत तक आपको समझना पड़ेगा, तब जाके आप एग्जामिनेशन में अच्छा कर पाएंगे। इस पे क्वेश्चन कैसे पूछा एग्जाम में, आइए देखते हैं। क्वेश्चन है अल्फा एंड ओमेगा, यहाँ पे आप देख सकते हैं लिखा है अल्फा एंड ओमेगा। तो ऑप्शन नंबर ए में लिखा है हैप्पी एंड सैड, तो क्या उदास और खुश रहेगा? नहीं। ऑप्शन नंबर बी में है the beginning and the end, और सी में है the love and the hate, घृणा और प्यार, ये नहीं हो सकता है, ये कटा। ऑप्शन नंबर डी में है ट्रूथ एंड डेयर, तो डेयर का मतलब क्या होता है? साहस। डेयर का मतलब होता है साहस या हिम्मत कह सकते हैं, हिम्मत। यह क्वेश्चन दोस्त सीपीओ में पूछा है 2017 में, यानी कि जो भी idiom मैं लाया हूं सब एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही यूजफुल है। तो आप इसे याद करेंगे तो आप एग्जाम में अपना क्वेश्चन सही कर पाएंगे। तो आंसर आपका होगा the beginning and the end, यानी कि शुरुआत एंड अंत। क्या होगा आंसर? ऑप्शन नंबर बी, शुरुआत एंड अंत। तीसरा idiom क्या है? तीसरा idiom है a bone of contention. A bone of contention यानी कि झगड़े की वस्तु। जैसे आप फोटो में देखिए, जो दो कुत्ते हैं ये हड्डी के लिए लड़ाई कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं? ये हड्डी है, इसी के लिए दोनों को दोनों लड़ाई कर रहे हैं, भौंक रहे हैं एक दूसरे की तरफ। तो ये क्या है? झगड़े की वस्तु है। झगड़े की वस्तु क्या है? ये बोन है। तो बोन का मतलब होता है, यहाँ पर हम लोग लिख लेते हैं, हड्डी होता है, बोन का मतलब होता है हड्डी, ठीक, और कंटेंशन का मतलब होता है विवाद। कंटेंशन का मतलब होता है विवाद। क्या होता है? विवाद। कंटेंशन का मतलब होता है विवाद, ठीक। तो यहाँ पे इंग्लिश इसका मीनिंग है सब्जेक्ट ऑफ डिस्प्यूट, यानी कि झगड़े की वस्तु। जैसे आप सभी के घर में जो सबसे बुजुर्ग इंसान होंगे और उनके पास बहुत संपत्ति होगी, उनके मरने के बाद क्या होता है कि फैमिली में लड़ाई होने लगती है, यानी कि बोन ऑफ कंटेंशन होने लगती है। क्यों? क्योंकि उनके पास संपत्ति थी और उस संपत्ति के लिए बोन ऑफ कंटेंशन होती है, तो वो संपत्ति क्या हुई? झगड़े की वस्तु हुई। इसलिए हम लोगों ने यहाँ एक सेंटेंस बनाया है, grandfather's will was a bone of contention for the whole family. यानी कि ग्रैंडफादर क्या है, धन की संपत्ति जो है उसका बोन ऑफ कंटेंशन है। तो आशा करता हूं कि यह फोटो के माध्यम से आपको यह idiom बहुत ही अच्छा लगा होगा। यदि अच्छा लगा होगा तो कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो आइए इस पे क्वेश्चन कहाँ है हम लोग देखते हैं। ये पीपीटी इधर उधर हुआ है क्योंकि हम लोग खुद से ही, हमारी जो टीम है the Digital Classes की, खुद से सेट करती है, इसलिए इधर उधर हो गया है, उसको माइंड कीजिएगा। क्वेश्चन है यहाँ पे बोन ऑफ कंटेंशन, यानी कि झगड़े की वस्तु। तो ऑप्शन में है a delicious non vegetarian items, एक मांसाहारी स्वादिष्ट वस्तु। मांसाहारी स्वादिष्ट वस्तु का मतलब क्या हुआ? यानी कि मांस से बिरयानी ही बनती है, ये चिकन रोल भी बनता है। तो यहाँ पे क्या हो गया, एक स्वादिष्ट मांसाहारी भोजन। तो वेजिटेरियन का मतलब क्या होता है? वेजिटेरियन का मतलब होता है शाकाहारी, शाकाहारी। लेकिन वेजिटेरियन के आगे अगर नॉन लगा दिया गया है तो ये बन जाएगा मांसाहारी। यदि वेजिटेरियन है और उसके आगे नॉन लगा दिया गया है तो हो गया मांसाहारी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, और हिंदी इसका मीनिंग होगा झगड़े की वस्तु, ठीक। दूसरा नंबर ऑप्शन है an item which made of contention. तीसरा है कॉज ऑफ फॉर क्वारल। तो ऑप्शन नंबर सी क्या होगा, cause of quarrel, cause of quarrel होगा। तीस, अगले क्वेश्चन को ओर देखते हैं। अगला idiom है टू ब्रेक द आइस, यानी कि हिंदी होगा इसका चुप्पी तोड़ना। चुप्पी तोड़ना अक्सर ये पार्टी और सभा के लिए यूज किया गया है। जैसे <clears throat> इसका इंग्लिश हम लोगों ने लिखा है to do say something to relieve tension और get conversation going in a strained situation, ठीक है। इसका अर्थ क्या होगा, कुछ बोलना या कुछ कहना। जब हम लोग टेंशन में हो या कोई पार्टी हो रही है या कोई सभा हो रही है, सारे लोग चुप बैठे हैं, तो वहाँ जो पहला इंसान बोलेगा तो क्या करेगा, चुप्पी तोड़ेगा। तो आशा करता हूँ कि ये idiom आप सभी को अच्छा लग रहा होगा। तो चुप्पी तोड़ना होता है, ठीक। इस पे हम लोग क्वेश्चन देखते हैं कैसे पूछा है। क्वेश्चन नंबर है यहाँ पे है, How did you break the ice in the party. तो आप सभी कमेंट करके जरूर बताएं कि इसका आंसर क्या होगा। How did you break the ice in the party. Cause harm होगा नहीं, हानिकारक कारण ये नहीं होगा। ब्रेक फ्री में होता है अलग होना, ठीक। इनिशिएट समथिंग, तो ऑप्शन नंबर हमारा क्या होगा, यही होगा, ठीक है। और स्नेटर का मतलब क्या होता है, स्नेटर का हिंदी होगा, स्नेटर का हिंदी होगा बिखर जाना, यानी कि बिखर, बिखर जाना होता है इसका हिंदी, ठीक। तो ऑप्शन नंबर क्या होगा, सी होगा। अगला एक लास्ट idiom है, हम लोग उसको देखते हैं, add fuel to the fire. Add fuel to the fire का मतलब क्या होता है, जलती आग में घी डालना, जलती आग में घी डालना। यदि आपके पड़ोसी में झगड़ा हुआ है और वहाँ पे कोई तीसरा इंसान आके आपको समझाने का प्रयास करता है तो झगड़ा सुलझाता नहीं है, वो उसमें घी डालता है और झगड़े को भड़काता है। तो हिंदी, इसका इंग्लिश होगा to make, to make problem worse, और बद से बदतर बनाना स्थिति को। वर्स मीन्स होता है खराब स्थिति या बद से बदतर स्थिति। हिंदी मीनिंग हुआ जलती आग में घी डालना। यहाँ पे आप फोटो भी देख सकते हैं, फोटो आप सभी को दिख रहा होगा। ये तीन लोग हैं, ये तीन लोग हैं, क्या कर रहे हैं, आपस में बैठ, ये दोनों लड़ाई कर रहे हैं और ये चुप बैठा है यहाँ पे, लेकिन ये कुछ बोलने, इन लोगों के बीच में लड़ाई को और बढ़ा रहा है, ठीक है। ये लड़ाई क्या कर रहा है, बढ़ा रहा है। तो आप फोटो के माध्यम से इसको याद कर सकते हैं। उदाहरण क्या है, shouting at a crying child just adds fuel to the fire, यानी कि एक रोता हुआ बच्चा के समान है जलती आग में घी डालना, ठीक है। तो इस पे क्वेश्चन एक लास्ट है जो हम लोग देखते हैं कैसे पूछा है। क्वेश्चन है यहाँ पे to add fuel the fire, ठीक है। तो पहला ऑप्शन है टू इन्वेस्टिगेट। इन्वेस्टिगेट का मतलब क्या होता है, छानबीन। क्या होता है दोस्त, छानबीन होता है। और दूसरा होता है टू इंसुलेट, टू इंसुलेट है। और तीसरा ऑप्शन है टू इनिशिएट, तो और चौथा है टू इंसाइट। तो टू इंसाइट का मतलब होता है जलती आग में घी डालना। क्या होता है, जलती आग में घी डालना, जलती आग में घी डालना, यानी कि ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। दोस्तों आशा करूंगा कि यह जो idiom and phrases है आप सभी को अच्छा लगा होगा। यदि अच्छा लगा है तो अपने दोस्तों के पास ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। जय हिंद, जय भारत।